question number 6 t upon 5 equal 10 this is the linear equation with 1 variable क्योंकि इसमें एक ही variable है और variable की power भी क्या है 1 और 1 क्योंकि maximum power है इसलिए इसको linear equation बोलते हैं अब क्योंकि हमें t की value find करनी है तो t को अकेला रखना पड़ेगा t को अकेला करने के लिए t के साथ divide में अगर कोई value है तो उसे right side send करना पड़ेगा दूसरी तरफ अब जब divide में कोई value होती है तो वो shift होने पर multiply में जाती है तो t is equals to 10 into 5 और t की value बनी 50 चलो एक और method से मैं आपको यह समझाती हूं कि अगर मुझे t को अकेला करना है तो t की multiply divide में 5 है तो क्यों ना मैं इस value को 5 से multiply कर दूँ क्योंकि 5 से 5 cancel हो जाएगा लेकिन अगर मैं left side ऐसा कर रही हूँ तो right side जरूर ऐसा करना है क्योंकि हमें equation को balance करना होता है 5 से 5 cancel हुआ और t की value आई 50 अब आपको इसी के जैसे दो practice question मिले हैं यहाँ पर इन दोनों questions को solve करके अपने answer चेक करने है और अगर ना आए answer तो इसको वापस देखना है वीडियो को और फिर से इसे सीखना है तो जल दो मिले से थागिया तम है प्ता सुआ है आपको marked कि शरी को कünde प्रूबंचर 1 les6 आपको से बढकées फिर दो को वापते भीडियो को 5 प्रूबंचर 6 विर दो, 7 तो, 5 ओदाओर कर दो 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 कर झाल, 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 झाल